हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज का टॉपिक है अयस्कों के सांद्रण में तीन मेथड। ठीक है, तीन मेथड यहाँ पर हम चर्चा करेंगे। Class twelfth chemistry NCERT chapter six का ये टॉपिक है प्यारे बच्चों, और आप लोग वीडियो को अंत तक देखा करें। और आज की वीडियो में आपको गुरुत्वीय पृथक्करण विधि द्वारा कैसे हम किसी अयस्क का सांद्रण कर सकते हैं, चुंबकीय पृथक्करण विधि द्वारा, और सबसे आधुनिक उपयोगी जो मेथड है वो आपका झाग उत्प्लावन विधि या फेन उत्प्लावन विधि, जो कि डायग्राम आपको दिख रहा है। इन तीन मेथड के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं, तो प्लीज आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखें। तीनों मेथड आपके हेल्पफुल होगा, क्योंकि आगे चलकर प्यारे बच्चों यदि कह दिया जाए कि हम जो सांद्रण है या आपका जो प्यारे बच्चों अयस्कों का सांद्रण है वो झाग उत्प्लावन विधि से करते हैं, तो आपके मन में सीधा आ जाना चाहिए कि झाग उत्प्लावन विधि क्या है। ठीक है ना, सिंपल है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग अंत तक देखेंगे और प्यारे बच्चों तभी समझ में आएगा जब आप पूरा बारीकी से समझेंगे। तो ये आपका तीसरा मेथड है फेन या झाग उत्प्लावन। पहला हम यहाँ पर समझाने वाले हैं गुरुत्वीय पृथक्करण विधि, और दूसरा हमारा रहेगा प्यारे बच्चों चुंबकीय पृथक्करण विधि, जो कि डायग्राम से आपको बिल्कुल विधिवत समझ में आएगा। तो वीडियो को अंत तक थोड़ा सा देखते रहें। तो शुरू करें। पहला टॉपिक है, देख सकते हैं, गुरुत्वीय पृथक्करण विधि अथवा जल द्वारा धोना। इसको समझने के लिए थोड़ा सा मैं आपको बता देना चाहता हूं। जैसे प्यारे बच्चों आपके पास एक मेथड है, मान लीजिए कोई भी अयस्क है जिसका अपन ने चूर्ण के रूप में पीसा, मतलब एक प्रकार से परिवर्तित कर लिया, और जैसे प्यारे बच्चों ये आपका मान लीजिए तल है और थोड़ा सा ढालू तल है, इसको ऐसा बना देते हैं ढालू तल, ओके, ऐसा, ठीक है, ये हो गया। अब प्यारे बच्चों यहाँ पर हमने क्या डाल दिया, पीस करके, महीन पीस करके प्यारे बच्चों यहाँ पर हम यदि कह दें कि थोड़ा नॉर्मल समझने की कोशिश करेंगे, यहाँ पर हमने किसी भी अयस्क को महीन पीस करके है ना यहाँ पर रख दिया। इसके बाद प्यारे बच्चों इसके ऊपर से हल्का जल हमने प्रवाहित किया। तो जल जब प्रवाहित करेंगे तो इसमें जो भी अशुद्धियां हैं, जो भी अशुद्धियां हैं वो जल के साथ मिलकर के प्यारे बच्चों वो बह जाएंगी, और जो शुद्ध अयस्क है वो तली पर गुरुत्व के अधीन बैठ जाएगा। गुरुत्व के अधीन मतलब चूंकि ये आपका पृथ्वी है और पृथ्वी पर ये वस्तु है, तो पृथ्वी अपने ओर किसी वस्तु को खींचता है, उसे कहते हैं गुरुत्व। तो गुरुत्व के अधीन एक कण तली पर बैठ जाते हैं और जो अशुद्धियां हैं वो कहाँ जाता है, तल, जल के साथ बाहर निकल जाता है। मतलब समझने की कोशिश करें, जिस भी अयस्क का सांद्रण करना होता है उसको अपन बारीक पीस लेते हैं और पीसने के साथ बहती हुई जल में डालते हैं। जैसे जल बह रही है प्यारे बच्चों और यहां पर डाल दिया गया, तो इसमें जो भी अशुद्धियां हैं वो जल के साथ बह जाती हैं और जो कण हैं वो भारी होने के कारण गुरुत्व के अधीन तली पर बैठ जाते हैं, जिसे हम अलग कर लेते हैं। सिंपल सा समझ गए, थोड़ा सा समझेंगे। यह विधि शुद्ध अयस्क एवं गैंग कणों के आपेक्षिक घनत्वों के अंतर पर आधारित है। कहने का मतलब जो भी अयस्क में अशुद्धियां होती हैं और अयस्क के कण, इनके घनत्व पर डिपेंड करता है। चूंकि अयस्क का घनत्व अधिक होता है इसलिए उसका भार अधिक होने के कारण वो तली पर बैठेगा, इसलिए इसमें गुरुत्व, गुरुत्वीय पृथक्करण विधि का प्रयोग कर सकते हैं। आप लोगों को समझना है, जिसका घनत्व कम होगा वही जल के साथ बहेगा, क्योंकि अयस्क का घनत्व अधिक है वो जल के साथ नहीं बहेगा प्यारे बच्चों। इसलिए कहा जाता है कि ये जो गुरुत्वीय पृथक्करण है वो घनत्वों के अंतर के कारण होता है। हम इस विधि में बारीक पिसे अयस्क को जल की बहती धारा में होते हुए हल्की अधात्री जल के साथ बह जाती है। यहां पर थोड़ा सा पूरा नहीं लिखा हुआ, मैं आपको बता दूं कि इसमें हम क्या करते हैं, महीन अयस्क को पीस लेते हैं और उसको हम प्यारे बच्चों बहती हुई धारा में, यानी जल की बहती हुई धारा में से प्रवाहित करते हैं। तब क्या होता है, हल्की अधात्री जल के साथ बह जाती हैं, मतलब जो अशुद्धियां होती हैं वो जल के साथ बह जाती हैं तथा अयस्क के भारी कण, अयस्क के भारी यानी बजने कण नीचे बैठ जाते हैं। उदाहरण के लिए इस विधि का उपयोग ऑक्साइड अयस्क जैसे हेमेटाइट, स्टोन है ना, या मान लीजिए सोना का हो गया, सिल्वर का हो गया आदि के मुख्य अयस्कों के सांद्रण के लिए करते हैं। कुल मिलाकर प्यारे बच्चों ये आपको दिख रहा है, मेथड कठिन दिख रहा है लेकिन है नहीं। मैंने क्या कहा, जिस भी अयस्क का सांद्रण करना है उसको आप बारीक पीस लें, बारीक पीसने के बाद बहते हुए जल के साथ उसमें हम प्रवाहित करें तो होता क्या है, जो उसमें अधात्री होती है, जो अशुद्धियां होती है, वो बहते हुए जल के साथ बह जाता है प्यारे बच्चों, और जो अयस्क के कण होते हैं वो भारी होने के कारण तली पर बैठ जाते हैं। यही मेथड है गुरुत्वीय पृथक्करण विधि। कैसा लगा गुरुत्वीय पृथक्करण? कुछ भी नहीं, मैंने क्या कहा, जिस भी अयस्क का आपको क्या करना है, सांद्रण करना है, अशुद्धियों को अलग करना है, उसको बारीक पीस लेते हैं। बारीक पीसने के बाद प्यारे बच्चों उसे बहते हुए पानी के साथ प्रवाहित करते हैं और वो अधात्री जो अशुद्धियां होती है बहते हुए पानी के साथ तो बह जाता है, और जो भी अयस्क का क्या होता है, कण होता है, वो गुरुत्व के अधीन तल पर बैठ जाता है, जिसे हम अलग कर लेते हैं। दूसरा आपका मेथड प्यारे बच्चों चुंबकीय पृथक्करण विधि। चुंबकीय पृथक्करण विधि में क्या होगा कि ऐसे पदार्थ जो चुंबक की ओर आकर्षित होंगे उसी का हम इस विधि के आधार पर सांद्रण कर सकते हैं। यानी जैसे मान लीजिए लोहे का अयस्क है, लोहे का अयस्क प्यारे बच्चों हम चुंबकीय पृथक्करण विधि से कर सकते हैं, क्योंकि चुंबकीय पृथक्करण विधि में क्या होता है कि जो पदार्थ होता है वो चुंबक से कुछ ना कुछ आकर्षित होता है, और जो आकर्षित होगा, जो पदार्थ आकर्षित होगा वही इस विधि में सांद्रित हो सकता है।
अब इसमें भी सबसे पहले क्या करते हैं, अयस्क को बारीक पीस लेते हैं प्यारे बच्चों और एक बेलन में से गुजारते हैं। ये आपको दिख रहा है बेलन, इसमें ऊपर पट्टा लगा रहता है जिसके ऊपर हम बारीक पिसा हुआ अयस्क डाल देते हैं। और जब ये पट्टे के साथ प्यारे बच्चों, यहां से मान लीजिए, यहां पे मान लीजिए एक ऐसा है ना माध्यम है जिसके सहायता से यहां से अयस्क डाला जाता है, सॉरी अयस्क डाला जाता है। तो अयस्क को हम बारीक पीसते हैं, अयस्क को हम क्या करते हैं, बारीक पीसते हैं प्यारे बच्चों, और ये अयस्क इस किसमें, बेलन पे चलता है। अब क्या होता है थोड़ा समझने की कोशिश करें। इसमें जो भी अयस्क, अयस्क या अशुद्धि दो में से एक कोई तो भैया चुंबकत्व का गुण होना चाहिए उसमें, मतलब चुंबक की ओर आकर्षित हो, समझ रहे हैं, ताकि यहां पर एक रखा होता है चुंबकीय पदार्थ। तो चुंबकीय पदार्थ क्या करता है, जो चुंबकीय पदार्थ होते हैं उनको अपनी ओर आकर्षित करता है। जैसे मान लीजिए आयरन का आपका ऑक्साइड है, आयरन का अयस्क है। जब आयरन को हम बारीक चूर्ण के रूप में पीस लेंगे तो आयरन जो होता है प्यारे बच्चों, आयरन के जो कण हैं वो चुंबकीय पदार्थ की ओर आकर्षित होते हैं। तो बारीक पिसा हुआ कण जब इसमें बेलन से होकर नीचे गिरने की कोशिश करेगा तो ये जो चुंबकीय पदार्थ है प्यारे बच्चों, ये जो चुंबकीय पदार्थ है वो आयरन के कणों को अपनी ओर आकर्षित करेगा और अशुद्धि को जाने देगा, तो अशुद्धि अलग हो जाएगा और जो आपका आयरन कण अलग हो जाएगा, यानी अयस्क अलग प्राप्त हो जाएगा। कहने का मतलब इस विधि का प्रयोग हम तभी करेंगे जब या तो अयस्क या अयस्क में उपस्थित अशुद्धियां दो में से एक में कोई ना कोई चुंबकीय प्रवृत्ति के होने चाहिए, यानी वो चुंबक की ओर आकर्षित होने चाहिए। समझ रहे हैं ना प्यारे बच्चों, मैंने क्या कहा, इस गुण या इस विधि का प्रयोग हम उसी अयस्क के साथ कर सकते हैं जिस अयस्क में चुंबकीय प्रवृत्ति हो या कि अयस्क के अशुद्धि में चुंबकीय प्रवृत्ति हो। तभी तो यहां पे चुंबकीय पदार्थ या तो अशुद्धि को अपनी ओर आकर्षित करेगा या तो अयस्क को अशुद्धि करे, अपनी ओर आकर्षित करेगा। अब देखिए, यदि चुंबकीय पदार्थ अशुद्धि है या अशुद्धियां जो है चुंबकत्व का गुण रखते हैं तो अशुद्धि अलग हो जाएंगे और जो आपका शुद्ध अयस्क है वो अलग हो जाएगा। या कि जो अयस्क है वही चुंबकीय प्रवृत्ति का है तो वह चुंबकीय पदार्थ की ओर आकर्षित हो जाएगा और अशुद्धि दूर चला जाएगा। यानी जिस भी अयस्क का हमें सांद्रण करना होता है उसे बारीक चूर्ण के रूप में पीसते हैं और इस बेलन में से गुजारते हैं। जब ये अयस्क नीचे गिरता है प्यारे बच्चों, तो जो आपका चुंबकत्व का गुण रखता है, चुंबकीय प्रवृत्ति का होता है, वो चुंबकीय पदार्थ की ओर, और जो अशुद्धियां हैं वो अलग हो जाती हैं। सिंपल, और कुछ भी नहीं है। जैसे देखिए, इस विधि का उपयोग अयस्क या अशुद्धियों में से किसी एक का स्वभाव चुंबकीय प्रवृत्ति का होना, होना चाहिए तभी करते हैं। बारीक पिसे अयस्क को एक पट्टी पर जो कि विद्युत चुंबकीय बेलन में गुजरती है, ये देख सकते हैं, पट्टी पर गुजारती हैं।
ठीक है, जिससे चुंबकीय पदार्थ, देखिए यहां पर, जिससे चुंबकीय पदार्थ चुंबक से आकर्षित होकर रोलर के पास गिरते हैं, जबकि अनुचुंबकीय कण जो रोलर से दूर जाकर गिर जाते हैं। सिंपल, आपको हिंदी लिखना मैं अपने भाषा में समझा देता हूं, आप लिख भी सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। समझ रहे हैं, बहुत सारे बच्चे नोट्स बनाते हैं ना, तो नोट्स आप बनाते हैं प्रॉपर रूप से। यदि आप इसका नोट्स भी लेना चाहते हैं तो कांटेक्ट कर सकते हैं छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर। तो चुंबकीय पृथक्करण विधि द्वारा प्यारे बच्चों आप लोग किसी भी अयस्क का सांद्रण कर सकते हैं, लेकिन इतना गारंटी होना चाहिए उस अयस्क में, या तो अयस्क में या तो उसके अशुद्ध में चुंबकत्व का गुण होना चाहिए, चुंबकीय प्रवृत्ति होना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर देख सकते हैं, क्रोमाइट क्रोमियम का अयस्क है जो कि चुंबकीय प्रवृत्ति का होता है एवं अनुचुंबकीय गैंग अशुद्धियां होती हैं। इसी बात टिन स्टोन अनुचुंबकीय प्रवृत्ति प्रकृति का होता है, जबकि अशुद्धियां चुंबकीय प्रकृति का होता है। इन दोनों प्रकरणों में चुंबकीय पृथक्करण का उपयोग करते हैं। कुल मिलाकर के प्यारे बच्चों हम यहां पर प्रयोग उसी का करेंगे जिसमें चुंबकत्व का गुण होगा, ताकि वो चुंबकीय पदार्थ की ओर आकर्षित हो सके। जो चुंबकीय पदार्थ की ओर आकर्षित नहीं होगा उसमें इस मेथड का प्रयोग हम नहीं कर सकते। ठीक है ना, क्लियर है सेकेंड मेथड। सेकेंड मेथड आपने समझ लिया प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूं ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हमारा जो सबसे महत्वपूर्ण है आज का, फेन या झाग उत्प्लावन विधि। ठीक है, उत्प्लावन विधि, ठीक है, यहां पर उत्प्लावन लिखा है, इसको उत्प्लावन आप कर लें। ठीक है, उत्प्लावन विधि, झाग उत्प्लावन विधि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कुछ भी नहीं है, थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। इसमें होता क्या है, हम देखिए कोई भी अयस्क है, अयस्क का सांद्रण करते समय आपको उसे बारीक चूर्ण के रूप में पीसना पड़ेगा, चाहे आप किसी भी मेथड का प्रयोग करें, गुरुत्वीय पृथक्करण विधि का प्रयोग करें, चाहे चुंबकीय पृथक्करण विधि का प्रयोग करें, चाहे फेन उत्प्लावन विधि का प्रयोग करें, चाहे आप बेयर का विधि का प्रयोग करें, सरपेक का विधि का या हाल का विधि का प्रयोग, कुछ भी करेंगे प्यारे बच्चों, उसे आप महीन चूर्ण के रूप में पीसेंगे, तभी उसका सांद्रण हो सकता है, अन्यथा सांद्रण नहीं हो पाएगा। तो इसमें भी प्यारे बच्चों अपन एक मतलब एक पात्र होता है और पात्र के निचले भाग पर प्यारे बच्चों हम अयस्क को महीन चूर्ण के रूप में पीस करके रख लेते हैं, अशुद्धियुक्त जो भी अयस्क है उसको रख लेते हैं। तो सबसे पहले प्यारे बच्चों आपको जो भी लिखना है यहां पर लिख दिया जाता है कि इस विधि का उपयोग कुछ धातुओं के सल्फाइड अयस्कों से गैंग गैंग को दूर करने में करते हैं। गैंग क्या है? अशुद्धियां हैं। गैंग क्या है? अशुद्धियां हैं। इस डायग्राम में समझें कि सबसे पहले अपन क्या करते हैं, जो भी आपका अयस्क होता है इस पात्र के यहां पर तल पर रख देते हैं महीन चूर्ण के रूप में पीसकर। आपके पास अयस्क है, अयस्क का हमको सांद्रण करना है। सांद्रण करने के लिए उसे हम बारीक चूर्ण के रूप में पीसते हैं और प्यारे बच्चों इस पूरे टैंक में रख देते हैं।
टैंक में निलंबन बनाते हैं। निलंबन का मतलब ये होता है कि जिस भी, मान लीजिए आपका कोई भी तेल है प्यारे बच्चों, जिसमें हम उसको मिलाते हैं, ठीक है, जैसे यहां पर देख सकते हैं अयस्क या तेल यहां से डालते हैं, तो निलंबन का मतलब ये होता है कि जो आपके अयस्क के छोटे-छोटे कण हैं वो हमको दिखाई देते हैं। ऐसा नहीं कि बिल्कुल महीन पीस दें जिससे कि बिल्कुल तेल के साथ मिल जाए, ऐसा नहीं, छोटे-छोटे कण। निलंबन में क्या होता है, जो कण होता है, आ, मतलब आपका जो अयस्क का कण थोड़ा सा बड़ा रहेगा, बिल्कुल महीन नहीं। जी आपका जैसे होता है वास्तविक विलयन, कोलाइडल विलयन, निलंबन, तो वास्तविक विलयन में तो बिल्कुल मिला हुआ रहता है, जैसे तेल के साथ मिलाते हैं तो पूर्ण रूप से मिल जाए, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। थोड़ी थोड़ी से कण हमें दिखाई दें, आकार में थोड़ी से बड़े होने चाहिए। तो अपन क्या करते हैं प्यारे बच्चों कि जो भी हमारा अयस्क होता है उसे क्या करते हैं, महीन चूर्ण के रूप में पीसते हैं, फिर उसे तेल के साथ मिला करके एक प्रकार से निलंबन तैयार कर लेते हैं और इसमें स्थायी कारक कुछ पदार्थ मिला देते हैं। फिर इसमें करते क्या है कि ऊपर से जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक नली लगा रहता है, इसमें से हम वायु प्रवाहित करते हैं, तो जब वो आपस में क्या होता है प्यारे बच्चों, वायु के बुलबुले के साथ उसमें अंदर मंथन होता है। कहने का मतलब जो आपके अयस्क हैं, तेल हैं, वो आपस में गति करते हैं। गति करने के फलस्वरूप झाग बनता है और झाग बनने से प्यारे बच्चों आपका जो है अशुद्धियां हैं वो झाग के रूप में बाहर हो जाता है और निकल जाता है। जैसे आपने कभी देखा होगा आपके घर में जब मक्खन होता है प्यारे बच्चों, जैसे दही होता है, दही से जब मक्खन बनाते हैं तो उसमें क्या करते हैं, मान लीजिए कोई भी मेथड प्रयोग करें तो उसमें झाग बाहर आता है। जब बार बार मक्खन बनाते समय आप देखेंगे प्रक्रिया के दौरान तो जो झाग है वो बाहर आता है। उसी प्रकार यहाँ से प्यारे बच्चों जैसे नीचे हमने रख दिया, यहाँ पर मान लीजिए यूकेलिप्टस का तेल रख सकते हैं आप, है ना, और वसा अम्ल भी रख सकते हैं, ऐसा चीज होता है। और यहाँ पर अयस्क अयस्क के साथ और तेल यहाँ से डालती हैं, ये जगह बना होता है जहाँ से अयस्क डालती हैं या तेल डालते हैं। तो प्यारे बच्चों इसके बाद हम इस बाहर से नली लगी होती है, इसके माध्यम से हम क्या करते हैं, इस माध्यम से हम हवा प्रवाहित करते हैं तो बुलबुला उत्पन्न होता है और ये झाग उत्पन्न कर देता है। और झाग के फलस्वरूप जो अशुद्धियां वो झाग के रूप में अलग हो जाते हैं और जो आपका अयस्क होता है वो तली पर बढ़ जाता है। कुल मिलाकर प्यारे बच्चों जिस भी अयस्क का हमें सांद्रण करना होता है उसके उसको हम महीन बारीक चूर्ण के रूप में पीस लेते हैं और टैंक में रखते हैं। टैंक में रहता है तेल या यूकेलिप्टस का तेल या तारपीन का तेल ले सकते हैं। फिर हम वायु की तेज धारा भेजते हैं जिससे प्यारे बच्चों कणों में क्या होता है, हलचल होता है और यहाँ पर और पदार्थ में जैसे जल रहता है, जल से क्या करता है ये झाग बनाता है और झाग के फलस्वरूप जो अशुद्धियां हैं, गैंग है, वो अलग हो जाता है और जो आपका प्यारे बच्चों अयस्क है वो टंकी के तली पर बैठ जाता है। इस प्रकार से गैंग या अशुद्धियां अलग हो जाती है और शुद्ध कण अलग हो जाते हैं।
तो ये हो गया आपका प्यारे बच्चों क्या, एक प्रकार से झाग उत्प्लावन विधि। झाग या फेन कहने का मतलब अयस्क से फेन के रूप में अशुद्धियों को दूर करने के लिए फेन या झाग उत्प्लावन विधि का प्रयोग करते हैं। क्या कहा हमने, अयस्क से अशुद्धियों को झाग के रूप में अलग करना झाग उत्प्लावन विधि उपयोगी होता है, झाग उत्प्लावन विधि का प्रयोग करते हैं। जिस भी अयस्क का हमें सांद्रण करना हो तो उसे बारीक चूर्ण के रूप में पीसते हैं। यहां पर हम कोलाइड निलंबन बनाते हैं। निलंबन का मतलब जैसे जल के साथ मिला दो, निलंबन बन गया, उसमें तारपीन का तेल डाल दो। इसके बाद वायु का झोंका तेज धारा प्रवाहित करेंगे, बुलबुला उत्पन्न होगा। बुलबुला उत्पन्न होने से पहले बच्चों झाग बनेगा, झाग के साथ अशुद्धियां अलग हो जाएगी और कण जो है तली पर बैठ जाएगा। इस प्रकार से आपका हो जाता है झाग उत्प्लावन विधि और काफी इंपॉर्टेंट है, इसके नोट डाउन भी कर लें। इस एग्जाम्पल के रूप में यहां पर लिखा हुआ है पूरा और स्क्रीनशॉट आप कर सकते हैं। मैंने मेथड पूरा समझा ही दिया प्यारे बच्चों, ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके। ऑल टॉपिक्स इस वर्ष आपको कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, आप बिल्कुल चिंता ना करें, आप बस मेहनत करते चलें, हम आपके लिए हमेशा तैयार हैं, हम आपके साथ हैं, बस आप लोग सपोर्ट करें, हम आपको हमेशा सपोर्ट करते रहेंगे। जी हाँ, यदि आपको नोट्स लेना है तो कंटेक्ट करना है छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर, आपको हैंड रिटन प्रॉपर रूप से नोट्स दिए जाएंगे तो आप, ताकि आप लोग प्रॉपर रूप से अच्छे से तैयार कर सकें। चलिए प्यारे बच्चों, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।